सुप्रभाद बच्चों हिंदी ग्लास में आपका स्वागत है अभी हम लोग तीन अक्षर से बने शब्द पढ़ रहे हैं वाक्य भी पढ़ लिए हैं और ये हमारा छोटा सा पार्ट है जिसे आपको अच्छे से पढ़ना है मदन डगर पर मत्चल सरक पर चल सारे क्या है तीन अक्षर वाले शब्द है इधर उधर मत्चल, मतक मतक कर मत्चल एक एक कदम बढ़, गलत जगः मत्चल हल कस कर पकर, शहर तक मत्चल फसल रख कर नहर तक चल नहर पर ठहर, अब एक बतक पकर बतक पकर कर महल तक चल देखिए सारे तीनक्षर वाले शब्द है बहस मत कर लड़ जगर मत अब हवन कर पलक मत जपक अब भटक मत सफल पत तक चल भगत बन पलक मत जपक एक अब भटक मत सफल पत तक चल भगत बन अगर मगर मत कर एक भजन पढ एक एक अक्षर पढ देखिए अक्षर भी तीनक्षर वाले शब्द हो गए सब समझ कर पढ गरम शहत यहां शहत भी है गरम भी है गरम शहत चक कर उचल मत नत पहन कर अकड मत तो यह तो पाठ हो गया बच्चो आपको यह पढ़ना सीखना है सुंदर से और यहां कुछ अभयास का रहा है देखिए यह आपको चित्र देखना है तो यह कहां है बतक का चित्र है तो बतक बतक यह क्या है फसल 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 कमल यह क्या है गरम चाय क्या है गरम होता है, तो गरम गरम यह क्या है क्लश कीलस महल महल अब दूस्में में देखिए programs one या पिछ चाय के जोड़कर नएशब बनौ आपस्वंगल्व मेलन फिर्ड यह गट जबहते हैं इस जगत फिर्ड टु कहलम मोकलब यह से तो आपको यहां क्या लगाना है सोचिए तो आपको अपने से लगाना है पवन यहां पर लगा देना है तो क्या बन गया पवन यह हल है तो आप यहां पर लगा सकते महल महल यहां फल है तो आपको यहां लगा देना होगा सफल सफल उसी तरह भजन भजन कमल कमल नम है तो जगह भड़ो अब यह बाक्य यहां दिया हुआ है यह किस चीज़ का चित्र है नमक यह सरक और यह बताये तब हवन तो यहां नमक इधर रख सरक पर मत टहल और चल हवन कर तो आप इसको अच्छे से बुक को बनाईएगा उसके बाद आपके लिए कुछ हमवर्क है जिसमें अभ्यास करें कॉपि का है तो आप अच्छे से कीजिएगा कमल का तो आपको क्या लिखना है यह सरक है सरक यह क्या है बतक और यह यह व्लस लिखना या शब्द पूरे करो है फ बीच में आप यहां पर सरल लिखेंगे अब नीचे में वाक्य बनाई हैं वाक्य बनाओ तो सरक पर आपको अपने से बनाना है सरक पर मत सरक पर टहल या कुछ भी आप लिख सकते हैं यह आपके वाक्य में भी यहाँ भी है वाक्य दिया हुआ है आप यहाँ से भी देख के लिख सकते हैं सरक पर टहल अब नहर है तो यहाँ पे देखिए नहर से क्या है नहर चल तो आप यहां लिखेंगे नहर चल अब यहां बहस है तो बहस मत कर आप यहां पे लिख सकते हैं ठीक है बच्चो तो आपको यह exercise पूरा कर लेना है और बुब का पार्ट जो है वो अच्छे से आपको reading देने का practice करना है ओके चिल्डरन बाए बाए